C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। विज्ञान की ध्वनि पाठ्यपुस्तक, कक्षा आठ।
ऑडियो बुक विज्ञान, कक्षा आठ, अध्याय अठारह, Vaayu Tatha Jal Ka Pradushan. पृष्ठ दो सौ उनतालीस से पृष्ठ दो सौ बावन। तो आइए अब सुनते हैं अध्याय अठारह, Vaayu Tatha Jal Ka Pradushan, पृष्ठ दो सौ उनतालीस। पहेली और बूझो ये जानकर फूले नहीं समा रहे थे कि आगरा का ताजमहल संसार के सात आश्चर्यों में से एक है। परंतु ये सुनकर वे दुखी भी थे कि सफेद संगमरमर की इस इमारत की भव्यता को इसके चारों ओर के क्षेत्र के Vaayu Pradushan से खतरा है। वे ये जानने के लिए उत्सुक थे कि वायु तथा जल प्रदूषण से निपटने के लिए क्या किया जा सकता है। हम सब जागरूक हैं कि हमारा पर्यावरण अब वैसा नहीं है जैसा ये पहले था। हमारे बड़े बूढ़े नीले आकाश तथा स्वच्छ जल एवं शुद्ध वायु के विषय में बातचीत करते हैं जो उनके समय में उपलब्ध थे। जनसंचार के साधन पर्यावरण की गुणवत्ता में निरंतर हो रही गिरावट के विषय में नियमित रूप से जानकारी देते रहते हैं। हम स्वयं अपने जीवन में वायु तथा जल की गुणवत्ता में हो रही गिरावट के दुष्प्रभाव का अनुभव करते हैं। उदाहरण के लिए श्वसन रोगों से पीड़ित व्यक्तियों की संख्या में निरंतर वृद्धि हो रही है। हम उस समय की कल्पना मात्र से ही भयभीत हो जाते हैं जब हमें स्वच्छ वायु तथा जल उपलब्ध नहीं होंगे। आपने अपनी पिछली कक्षाओं में वायु तथा जल के महत्व को समझ लिया है। इस अध्याय में हम अपने आसपास होने वाले हानिकारक परिवर्तनों तथा हमारे जीवन पर इनके प्रभावों के विषय में अध्ययन करेंगे। अठारह दशमलव एक Vaayu Pradushan. हम कुछ समय तक भोजन के बिना जीवित रह सकते हैं, परंतु वायु के बिना तो हम कुछ क्षण भी जीवित नहीं रह सकते। ये साधारण तथ्य हमें बताता है कि स्वच्छ वायु हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण है। आप ये जानते हैं कि वायु गैसों का मिश्रण है। आयतन के अनुसार इस मिश्रण का लगभग 78% नाइट्रोजन तथा लगभग 21% ऑक्सीजन है। कार्बन डाइऑक्साइड, ऑर्गन, मीथेन तथा जल वाष्प भी वायु में अल्प मात्रा में उपस्थित हैं। क्रियाकलाप 18.1 आपने धुआँ उगलते ईंट के भट्टे के निकट से गुजरते समय अपनी नाक को ढका होगा। आपको भीड़ वाली सड़कों पर चलते समय खांसी आई होगी। चित्र अठारह दशमलव एक। अपने अनुभवों के आधार पर इन दिए गए स्थानों पर वायु की गुणवत्ता की तुलना कीजिए। उपवन तथा भीड़ वाली सड़क, आवासीय क्षेत्र तथा औद्योगिक क्षेत्र। दिन में विभिन्न समयों पर जैसे प्रातःकाल, दोपहर तथा सायंकाल में भीड़ वाला चौराहा, गाँव तथा शहर। चित्र अठारह दशमलव एक। इस चित्र में शहर की भीड़ भाड़ वाली सड़क का दृश्य दिखाया गया है। इस क्रियाकलाप में आपका एक प्रेक्षण यह भी हो सकता है कि वायुमंडल में धुएँ की मात्रा में अंतर है। पृष्ठ 240। क्या आप जानते हैं कि ये धुआँ कहाँ से आया होगा? इस प्रकार के पदार्थों जैसे उद्योगों व स्वचालित वाहनों से निकले धुएँ के मिल जाने से भिन्न-भिन्न स्थानों के वायुमंडल की प्रकृति एवं संगठन में बदलाव आ जाता है। जब वायु ऐसे अनचाहे पदार्थों के द्वारा संदूषित हो जाती है जो सजीव तथा निर्जीव दोनों के लिए हानिकर है, तो इसे Vaayu Pradushan कहते हैं। अठारह दशमलव दो वायु कैसे प्रदूषित होती है? जो पदार्थ वायु को संदूषित करते हैं उन्हें वायु Pradushak कहते हैं। कभी-कभी ये Pradushak प्राकृतिक स्रोतों जैसे ज्वालामुखी का फटना, वनों में लगने वाली आग से उठा धुआँ अथवा धूल द्वारा आ सकते हैं। मानवीय क्रियाकलापों के द्वारा भी वायु में Pradushak मिलते रहते हैं। इन वायु प्रदूषकों का स्रोत फैक्ट्री, विद्युत संयंत्र, स्वचालित वाहन निर्वातक, जलावन लकड़ी तथा उपलों के जलने से निकला हुआ धुआँ हो सकता है। चित्र अठारह दशमलव दो। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र अठारह दशमलव दो दिखाया गया है। इस चित्र में फैक्ट्री से निकलता हुआ धुआँ दिखाया गया है। क्रियाकलाप अठारह दशमलव दो। आपने समाचार पत्रों में पढ़ा होगा कि बच्चों में श्वसन समस्याएँ दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही हैं। श्वसन समस्याओं से कितने बच्चे पीड़ित हैं, इसे ज्ञात करने के लिए आप अपने मित्रों तथा पास पड़ोस के घरों का सर्वेक्षण कीजिए। बहुत सी श्वसन समस्याएँ Vaayu Pradushan के कारण होती हैं। आइए ये जानने का प्रयास करें कि प्रदूषित वायु में कौन से पदार्थ अथवा Pradushak उपस्थित होते हैं। क्या आपने कभी ये ध्यान दिया है कि हमारे शहरों में कितनी तेजी से वाहनों की संख्या बढ़ रही है?
वाहन अधिक मात्रा में carbon monoxide, carbon dioxide, nitrogen oxide तथा धुआँ उत्पन्न करते हैं। चित्र 18.3 पेट्रोल तथा डीजल जैसे ईंधनों के अपूर्ण दहन से कार्बन मोनोऑक्साइड उत्पन्न होती है। ये एक विषैली Gas है। ये रुधिर में ऑक्सीजन वाहक क्षमता को घटा देती है। इस पृष्ठ पर नीचे चित्र 18.1 दर्शाया गया है। इस चित्र में स्वचालित वाहनों के कारण होने वाले Vaayu Pradushan को दिखाया गया है। क्या आप जानते हैं, यदि दिल्ली में पंजीकृत वाहनों को एक के बाद एक लाइन में खड़ा करें तो ये संसार की दो सर्वाधिक लंबी नदियों, नील तथा अमेज़न की संयुक्त लंबाई के लगभग बराबर लंबी हो जाएगी। पृष्ठ 241। बूझों को विशेषतया सर्दियों में वायुमंडल में दिखने वाली कोहरे जैसी मोटी परत याद है। ये धूम कोहरा होता है जो धुएँ तथा कोहरे से बनता है। धुएँ में नाइट्रोजन के ऑक्साइड उपस्थित हो सकते हैं, जो अन्य वायु प्रदूषकों तथा कोहरे के संयोग से धूम कोहरा बनाते हैं। इसके कारण सांस लेने में कठिनाई वाले रोग जैसे दमा, खांसी तथा बच्चों में सांस के साथ हरहराहट उत्पन्न हो जाते हैं। बहुत से उद्योग भी Vaayu Pradushan के लिए उत्तरदायी हैं। पेट्रोलियम परिष्करणशालाएँ सल्फर डाइऑक्साइड तथा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जैसे गैसीय प्रदूषकों की प्रमुख स्रोत हैं। विद्युत संयंत्रों में कोयला जैसे ईंधन के दहन से सल्फर डाइऑक्साइड उत्पन्न होती है। ये फेफड़ों को स्थायी रूप से क्षतिग्रस्त करने के साथ-साथ श्वसन समस्याएँ भी उत्पन्न कर सकती है। आपने अध्याय पाँच में जीवाश्मी ईंधन के जलाने के विषय में पढ़ लिया है। अन्य प्रकार के Pradushak क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी हैं, जिनका उपयोग रेफ्रिजरेटरों, एयर कंडीशनरों तथा एरोसॉल फुहार में होता है। सीएफसीज के द्वारा वायुमंडल की ओजोन परत क्षतिग्रस्त हो जाती है। याद कीजिए, ओजोन परत सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों से हमें बचाती है। क्या आपने ओजोन छिद्र के बारे में सुना है? इसके बारे में जानने का प्रयास कीजिए। अच्छा है कि सीएफसीज के स्थान पर अब कम हानिकारक रसायनों का प्रयोग होने लगा है।
इन गैसों के अतिरिक्त डीजल तथा पेट्रोल के दहन से चलने वाले स्वचालित वाहनों द्वारा अत्यंत छोटे कण भी उत्पन्न होते हैं, जो अत्यधिक समय तक वायु में निलंबित रहते हैं। चित्र 18.3 ये दृश्यता को घटा देते हैं। सांस लेने पर ये शरीर के भीतर पहुंचकर रोग उत्पन्न करते हैं। ये कण इस्पात निर्माण तथा खनन जैसे औद्योगिक प्रक्रमों द्वारा भी उत्पन्न होते हैं। विद्युत संयंत्रों से निकलने वाली राख के अति सूक्ष्म कण भी वायुमंडल को प्रदूषित करते हैं। क्रियाकलाप 18.3 उपर्युक्त प्रदूषकों का उपयोग करके एक सारणी बनाइए जिसमें आप और अधिक आंकड़े भी जोड़ सकते हैं। सारणी 18.1 इसके मुख्य शीर्षक हैं वायु Pradushak, स्रोत, प्रभाव। इन शीर्षकों के नीचे खाली बक्से दिए गए हैं। 18.3 विशिष्ट अध्ययन, ताजमहल। पिछले दो दशकों से अधिक समय से पर्यटकों को सर्वाधिक आकर्षित करने वाला भारत के आगरा शहर में स्थित ताजमहल चिंता का विषय बना हुआ है। चित्र 18.4 विशेषज्ञों ने ये चेतावनी दी है कि वायु Pradushak इसके सफेद संगमरमर को बदरंग कर रहे हैं। Vaayu Pradushan द्वारा केवल सजीव ही प्रभावित नहीं होते, किंतु भवन, स्मारक तथा प्रतिमाएं जैसी निर्जीव वस्तुएं भी प्रभावित होती हैं। आगरा तथा इसके चारों ओर स्थित रबड़ प्रक्रमण, स्वचालित वाहन, रसायन और विशेषकर मथुरा तेल परिष्करणी जैसे उद्योग सल्फर डाइऑक्साइड तथा नाइट्रोजन डाइऑक्साइड जैसे प्रदूषकों को उत्पन्न करने के लिए उत्तरदायी रहे हैं। ये गैसें वायुमंडल में उपस्थित जलवाष्प से अभिक्रिया करके सल्फ्यूरिक अम्ल तथा नाइट्रिक अम्ल बनाती हैं। ये वर्षा को अम्लीय बनाकर वर्षा के साथ पृथ्वी पर बरस जाते हैं। इसे अम्ल वर्षा कहते हैं। अम्ल वर्षा के कारण स्मारक के संगमरमर का संक्षारण होता है। इस परिघटना को संगमरमर कैंसर भी कहते हैं। मथुरा तेल परिष्करणी से उत्सर्जित काजल कण जैसे निलंबित कणों का संगमरमर को पीला करने में योगदान है। ताजमहल को सुरक्षित रखने के लिए सर्वोच्च न्यायालय ने बहुत से उपाय किए हैं। पृष्ठ 242।
माननीय न्यायालय द्वारा उद्योगों को सीएनजी यानी संपीड़ित प्राकृतिक Gas तथा एलपीजी अर्थात द्रवित पेट्रोलियम Gas जैसे स्वच्छ ईंधनों का उपयोग करने के आदेश दिए गए हैं। इसके अतिरिक्त ताज के क्षेत्र में मोटर वाहनों को सीसा रहित पेट्रोल का उपयोग करने के आदेश हैं। अपने बड़े बूढ़ों से चर्चा करके देखिए कि वे अब से 20 या 30 वर्ष पूर्व के ताज की अवस्था के बारे में क्या कहते हैं। अपनी कतरन पुस्तिका के लिए ताजमहल का चित्र प्राप्त करने का प्रयास कीजिए। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर चित्र 18.4 दिखाया गया है। इस चित्र में ताजमहल को दिखाया गया है। बूझो ने कहा, मुझे फसलों वाला अध्याय याद आता है। मैं हैरान हूं कि क्या अम्लीय वर्षा खेतों की मिट्टी यानी मृदा तथा पौधों को भी प्रभावित करती है। 18.4 Paudha-Ghar Prabhav. सूर्य की किरणें वायुमंडल से गुजरने के पश्चात पृथ्वी की सतह को गर्म करती हैं। पृथ्वी पर पड़ने वाले सूर्य के विकिरणों का कुछ भाग पृथ्वी अवशोषित कर लेती है और कुछ भाग परावर्तित होकर वापस अंतरिक्ष में लौट जाता है। परावर्तित विकिरणों का कुछ भाग वायुमंडल में रुक जाता है। ये रुका हुआ विकिरण पृथ्वी को और गर्म करता है। यदि आपने किसी पौधशाला यानी नर्सरी अथवा अन्य किसी स्थान पर पौधा घर को देखा है तो याद कीजिए कि सूर्य की ऊष्मा पौधा घर में प्रवेश तो कर जाती है, पर इससे बाहर नहीं निकल पाती। यही रुकी हुई ऊष्मा पौधा घर को गर्म करती है। पृथ्वी के वायुमंडल द्वारा रोके गए विकिरण यही कार्य करते हैं। यही कारण है कि उसे Paudha-Ghar Prabhav, ग्रीन हाउस इफेक्ट कहते हैं। इस प्रक्रम के बिना पृथ्वी पर जीवन संभव नहीं हो सकता है। अब यह प्रक्रम जीवन के लिए खतरा बन गया है। इस प्रभाव के लिए हवा में CO2 की अधिकता उत्तरदायी है। पहेली ने पूछा, परंतु वायुमंडल में CO2 की मात्रा कैसे बढ़ती है और इसका आधिक्य कैसे हो जाता है? पृष्ठ 243। आप जानते हैं कि CO2 वायु का एक घटक है। पौधों के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की भूमिका का भी आप अध्ययन कर चुके हैं, परंतु यदि वायु में CO2 की अधिकता हो तो ये Pradushak की भांति कार्य करती है। क्या आप पहेली के प्रश्न का हल ज्ञात करने में उसकी सहायता कर सकते हैं?
एक ओर तो मानवीय क्रियाकलापों के कारण निरंतर CO2 वातावरण में मोचित हो रही है तथा दूसरी ओर वन क्षेत्र घट रहा है। पौधे प्रकाश संश्लेषण के लिए वायुमंडल से CO2 का उपयोग करते हैं, जिसके कारण वायु में CO2 की मात्रा कम हो जाती है। वनोन्मूलन के कारण वायु में CO2 की मात्रा बढ़ जाती है, क्योंकि CO2 की खपत करने वाले वृक्षों की संख्या घट जाती है। इस प्रकार मानवीय क्रियाकलाप वायुमंडल में CO2 के संचय में योगदान देते हैं। CO2 ऊष्मा को रोक लेती है और उसे वायुमंडल में नहीं जाने देती। परिणाम स्वरूप वायुमंडल के औसत ताप में निरंतर वृद्धि हो रही है। इसे Vishwa Ooshnan यानी ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड तथा जल वाष्प जैसी अन्य गैसें भी इस प्रभाव में योगदान करती हैं। CO2 की भांति इन्हें भी पौधा घर गैसें कहते हैं। Vishwa Ooshnan, एक गंभीर संकट। Vishwa Ooshnan के कारण समुद्र तल में एक आश्चर्यजनक वृद्धि हो सकती है। कई स्थानों पर तटीय प्रदेश जलमग्न हो चुके हैं। Vishwa Ooshnan के विस्तृत प्रभाव वर्षा प्रतिरूप, कृषि, वन, पौधे तथा जंतुओं पर हो सकते हैं। ऐसे क्षेत्रों में जो Vishwa Ooshnan से आशंकित हैं, रहने वाले अधिकांश व्यक्ति एशिया में हैं। हाल ही में प्राप्त मौसम परिवर्तन की रिपोर्ट के अनुसार पौधा घर गैसों को वर्तमान स्तर तक रखने के लिए हमारे पास सीमित समय है। अन्यथा शताब्दी के अंत तक दो डिग्री सेल्सियस तक ताप में वृद्धि हो सकती है, जो संकटकारी स्तर है। Vishwa Ooshnan विश्वव्यापी सरकारों के लिए विचारणीय विषय बन गया है। बहुत से देशों ने पौधा घर गैसों के उत्सर्जन में कमी करने के लिए एक अनुबंध किया है। संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन के अंतर्गत क्योटो प्रोटोकॉल एक ऐसा ही अनुबंध है, जिस पर बहुत से देश हस्ताक्षर कर चुके हैं। बूझो को यह सुनकर आश्चर्य हो रहा है कि पृथ्वी के ताप में केवल 0.5 डिग्री सेल्सियस जितनी कम वृद्धि के इतने गंभीर परिणाम हो सकते हैं। पहेली उसे ये बताती है कि अभी हाल ही में समाचार पत्रों में उसने ये पढ़ा था कि हिमालय के गंगोत्री हिमनद Vishwa Ooshnan के कारण पिघलने आरंभ हो गए हैं। 18.5 क्या किया जा सकता है?
Vaayu Pradushan को कम करने के लिए हम क्या कर सकते हैं? प्रदूषण के विरुद्ध हमारी लड़ाई में सफलता की अनेक कथाएँ हैं। उदाहरण के लिए कुछ वर्ष पूर्व दिल्ली संसार में सर्वाधिक प्रदूषित नगर था। यहाँ पेट्रोल तथा डीजल से चलने वाले मोटर वाहनों से निकलने वाले धुएँ के कारण दमघोटू श्वासरोधी वातावरण था। वाहनों को सीसा रहित पेट्रोल, सीएनजी जैसे अन्य ईंधन द्वारा चलाए जाने का निर्णय लिया गया। चित्र 18.5 इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र 18.5 दिखाया गया है। इस चित्र में सीएनजी द्वारा चालित सार्वजनिक परिवहन बस को दिखाया गया है। पृष्ठ 244। इन उपायों द्वारा शहर की वायु अपेक्षाकृत स्वच्छ हो गई है। आप भी कुछ ऐसे ही उदाहरण जानते होंगे जिनसे आपके क्षेत्र में Vaayu Pradushan को कम किया गया है। इन उदाहरणों की अपने मित्रों से चर्चा कीजिए। क्या आप विद्यालयों में बच्चों द्वारा चलाए गए अभियान पटाखों का बहिष्कार करिए के विषय में जानते हैं? इस अभियान ने दिवाली के दिनों में Vaayu Pradushan के स्तर में काफी अंतर ला दिया है। सरकार तथा अन्य एजेंसियों द्वारा विभिन्न स्थानों पर वायु की गुणवत्ता का नियमित मॉनिटरण किया गया है। इन आंकड़ों का उपयोग कर हम अपने मित्रों तथा पड़ोसियों में Vaayu Pradushan के प्रति जागरूकता उत्पन्न कर सकते हैं। हमें अपनी ऊर्जा की आवश्यकता की पूर्ति के लिए जीवाश्मी ईंधन के स्थान पर वैकल्पिक ईंधनों को अपनाने की आवश्यकता है। ये वैकल्पिक ईंधन सौर ऊर्जा, जल ऊर्जा तथा पवन ऊर्जा हो सकते हैं। क्रियाकलाप 18.4। विद्यालय पहुँचने के लिए आपके पास विभिन्न विकल्प हैं, जैसे पैदल चलकर, साइकिल चलाकर, बस अथवा अन्य सार्वजनिक परिवहन द्वारा यात्रा करके, व्यक्तिगत कार द्वारा अथवा कार में साझेदारी करके। इन विकल्पों की वायु की गुणवत्ता पर प्रभाव के बारे में अपनी कक्षा में चर्चा कीजिए। हमारे थोड़े से योगदान से पर्यावरण की अवस्था में विशाल अंतर उत्पन्न हो सकता है। हम पेड़ यानी वृक्ष लगा सकते हैं तथा पड़ोस में लगे वृक्षों का पोषण कर सकते हैं। क्या आप वन महोत्सव के विषय में जानते हैं, जब जुलाई माह में प्रतिवर्ष लाखों वृक्ष रोपित किए जाते हैं? चित्र 18.6। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे चित्र 18.6 दिखाया गया है। इस चित्र में वृक्षों की पौध का रोपण करते हुए बच्चे दिखाए गए हैं।
पृष्ठ 245। बूझो तथा पहेली एक बार ऐसे स्थान से गुजरे जहाँ कुछ लोग सूखी पत्तियाँ जला रहे थे। उन्हें खांसी आने लगी क्योंकि समस्त क्षेत्र धुएँ से भरा था। पहेली ने सोचा कि जलाने से अच्छा विकल्प तो इन्हें कंपोस्ट पिट में डालना हो सकता है। आप क्या सोचते हैं? 18.6 Jal Pradooshan. कक्षा सात में आपने सीखा था कि जल एक बहुमूल्य संसाधन है। सोचिए तथा उन क्रियाकलापों की सूची बनाइए जिनके लिए हमें जल की आवश्यकता होती है। हमने देखा कि जनसंख्या वृद्धि, उद्योग तथा कृषि में उपयोग के कारण जल दुर्लभ होता जा रहा है। आपने ये भी देखा होगा कि कपड़े धोने, नहाने आदि के बाद हमारे द्वारा उपयोग किया गया जल कितना गंदला हो जाता है। इसका ये अर्थ है कि जल में हम कुछ ऐसे पदार्थ मिला देते हैं जो उसकी गुणवत्ता को कम करके उसके रंग और गंध को भी बदल देते हैं। जब भी वाहित मल, विषैले रसायन, गाद आदि जैसे हानिकर पदार्थ जल में मिल जाते हैं तो जल प्रदूषित हो जाता है। जल को प्रदूषित करने वाले पदार्थों को जल Pradushak कहते हैं। क्रियाकलाप 18.5 नल, तालाब, नदी, कुएँ तथा झील के जल के नमूनों को एकत्र करने का प्रयास कीजिए। प्रत्येक को कांच के अलग-अलग बर्तनों में उड़ेलिए। इनकी गंध, अम्लीयता तथा रंग की तुलना कीजिए। इस सारणी को भरिए। सारणी 18.2। इस सारणी में तीन शीर्षक दिए गए हैं: गंध, अम्लीयता, रंग। नल का जल। इसके सामने दिए गए खाली बक्सों को भरिए। तालाब का जल। इसके सामने दिए गए खाली बक्सों को भरिए। नदी का जल। इसके सामने दिए गए खाली बक्सों को भरिए। कुएँ का जल। इसके सामने दिए गए बक्सों को भरिए। झील का जल। इसके सामने दिए गए खाली बक्सों को भरिए। 18.7 जल कैसे प्रदूषित हो जाता है? विशिष्ट अध्ययन। गंगा भारत की प्रसिद्ध नदियों में से एक है। चित्र 18.7।
इस पृष्ठ पर सबसे नीचे चित्र 18.7 दिखाया गया है। इसमें गंगा नदी का मार्ग दिखाया गया है। सबसे ऊपर गोमुख, गंगोत्री, हरिद्वार, कानपुर, इलाहाबाद, वाराणसी, पटना होते हुए पश्चिम बंगाल में कोलकाता और एक अन्य स्थान पर बंगाल की खाड़ी में गंगा नदी जा मिलती है। पृष्ठ 246। ये अधिकांश उत्तरी, केंद्रीय तथा पूर्वी भारतीय जनसंख्या का पोषण करती है। करोड़ों व्यक्ति अपनी दैनिक आवश्यकताओं और जीविका के लिए इस पर निर्भर हैं। परंतु हाल ही में प्रकृति के लिए विश्वव्यापी कोष WWF द्वारा किए गए अध्ययन में ये पाया गया कि गंगा संसार की दस ऐसी नदियों में से एक है जिनका अस्तित्व खतरे में है। इसके प्रदूषण स्तर में कई वर्षों से निरंतर वृद्धि हो रही है। इतने प्रदूषण स्तर तक पहुँचने का कारण ये है कि जिन शहरों एवं बस्तियों से होकर ये नदी प्रवाहित हो रही है, वहाँ के निवासी अत्यधिक मात्रा में कूड़ा करकट, अनुपचारित वाहित मल, मृत जीव तथा अन्य बहुत से हानिकारक पदार्थ सीधे ही इस नदी में फेंक रहे हैं। वास्तव में कई स्थानों पर प्रदूषण स्तर इतना अधिक है कि इसके जल में जलजीव जीवित नहीं रह पाते। वहाँ ये नदी निर्जीव हो गई है। 1985 में इस नदी को बचाने के लिए एक महत्वाकांक्षी परियोजना आरंभ की गई, जिसे गंगा कार्य परियोजना कहते हैं। परंतु बढ़ती जनसंख्या तथा औद्योगिकीकरण ने पहले से ही इस महाशक्तिशाली नदी को काफ़ी हानि पहुँचा दी है। भारत सरकार ने 2016 में एक नए प्रस्ताव का शुभारंभ किया, जिसे स्वच्छ गंगा भारत मिशन के नाम से जाना जाता है और इस मिशन के अंतर्गत कार्य प्रगति पर है। स्थिति को भली भांति समझने के लिए एक विशिष्ट उदाहरण लेते हैं। उत्तर प्रदेश के कानपुर शहर में इस नदी का सर्वाधिक प्रदूषित फैलाव है। कानपुर उत्तर प्रदेश के अत्यधिक जनसंख्या वाले शहरों में से एक है। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र 18.8 दिखाया गया है। इस चित्र में गंगा नदी का प्रदूषित फैलाव दर्शाया गया है। इस नदी में लोगों को स्नान करते, कपड़े धोते तथा मलमूत्र त्यागते देखा जा सकता है। वे इस नदी में कूड़ा करकट, फूल, पूजा सामग्री तथा जैव अनिम्नीकरणीय पॉलीथीन की थैलियाँ फेंकते हैं।
कानपुर में नदी में जल की मात्रा अपेक्षाकृत कम है तथा नदी का प्रवाह भी अति धीमा है। इसके साथ ही कानपुर में पाँच हज़ार से अधिक औद्योगिक इकाइयाँ हैं। इनमें उर्वरक, अपमार्जक, चर्म तथा पेंट की फैक्ट्रियाँ सम्मिलित हैं। ये औद्योगिक इकाइयाँ विषाक्त रासायनिक अपशिष्टों का नदी में विसर्जन करती हैं। उपर्युक्त तथ्यों के आधार पर सोचिए तथा नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नदी के जल के प्रदूषण के लिए उत्तरदायी कारक क्या हैं? गंगा नदी की पूर्व गरिमा को प्राप्त करने के लिए क्या उपाय किए जा सकते हैं? कूड़ा करकट आदि का विसर्जन किस प्रकार नदी के जीवित प्राणियों को प्रभावित करता है? बहुत सी औद्योगिक इकाइयाँ हानिकारक रसायनों को नदियों तथा नालों में प्रवाहित करती हैं, जिसके कारण जल प्रदूषण होता है। चित्र 18.9 इसके उदाहरण तेल परिष्करणशालाएँ, कागज़ फैक्ट्रियाँ, वस्त्र तथा चीनी मिलें एवं रासायनिक फैक्ट्रियाँ हैं। ये उद्योग जल का Rasayanik Sandooshan करते हैं। इन विसर्जित रसायनों में आर्सेनिक, लेड तथा फ्लोराइड होते हैं, जिनसे पौधों तथा पशुओं में आविषता उत्पन्न हो जाती है। इस पृष्ठ पर चित्र 18.9 में गंगा नदी में फेंका गया औद्योगिक अपशिष्ट दिखाया गया है। पृष्ठ दो इसे रोकने के लिए सरकार ने अधिनियम बनाए हैं। इनके अनुसार उद्योगों को अपने यहाँ उत्पन्न अपशिष्टों को जल में प्रवाहित करने से पूर्व उपचारित करना चाहिए। परंतु प्रायः इन नियमों का पालन नहीं किया जाता। अशुद्ध जल से मृदा भी प्रभावित होती है, जिसके कारण उसकी अम्लीयता तथा कृमियों की वृद्धि में भी परिवर्तन हो जाता है। हमने अध्याय एक में ये देखा था कि फ़सलों की सुरक्षा के लिए पीड़कनाशी तथा अपतृणनाशी कितने महत्वपूर्ण हैं। ये सभी रसायन जल में घुलकर खेतों से जलाशयों यानी नदी नालों आदि में पहुँच जाते हैं। ये भूमि में रिसकर भी भौम जल को प्रदूषित करते हैं। क्या आपने ऐसे तालाबों को देखा है जो दूर से देखने पर हरे प्रतीत होते हैं? क्योंकि बहुत से शैवाल उसमें उग रहे होते हैं। ये उर्वरकों में उपस्थित नाइट्रेट एवं फॉस्फेटों जैसे रसायनों की आधिक्य मात्राओं के कारण होता है।
ये रसायन शैवालों को फलने फूलने के लिए पोषक की भांति कार्य करते हैं। जब ये शैवाल मर जाते हैं तो जीवाणु जैसे घटकों के लिए भोजन का कार्य करते हैं। ये अत्यधिक ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं। इससे जल में ऑक्सीजन के स्तर में कमी हो जाती है, जिससे जलीय जीव मर जाते हैं। स्मरण कराना, क्रियाकलाप 18.6 आपने कक्षा सात में अपने क्षेत्र में वाहित मल निपटान व्यवस्था की जांच की थी। क्या आपको याद है कि आपके घर से वाहित मल कैसे एकत्र किया गया था और फिर वो कहां गया? कभी-कभी अनुपचारित वाहित मल सीधे ही नदियों में प्रवाहित कर दिया जाता है। इसमें खाद्य अपशिष्ट, अपमार्जक, सूक्ष्म जीव आदि होते हैं। क्या भौम जल वाहित मल द्वारा प्रदूषित हो सकता है? कैसे? वाहित मल द्वारा संदूषित जल में जीवाणु, वायरस, कवक तथा परजीवी हो सकते हैं, जिनसे हैजा, मियादी बुखार तथा पीलिया जैसे रोग फैलते हैं। स्तनधारियों के मल में उपस्थित जीवाणु जल की गुणवत्ता के सूचक हैं। यदि जल में ऐसे जीवाणु हैं तो इसका ये अर्थ है कि वो जल मलयुक्त पदार्थ द्वारा संदूषित है। यदि इस प्रकार के जल का हम उपयोग करते हैं तो हमें विभिन्न संक्रमण हो सकते हैं। क्या आप जानते हैं, गर्म जल भी एक Pradushak हो सकता है। ये जल प्रायः विद्युत संयंत्रों तथा उद्योगों से आता है। इसे नदियों में बहाया जाता है। जलाशयों के ताप में वृद्धि कर देता है, जिससे उसमें रहने वाले पेड़ पौधे व जीव जंतुओं पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। 18.8 Pey Jal क्या होता है तथा जल को शुद्ध कैसे किया जाता है? क्रियाकलाप 18.7 आइए दैनिक जीवन में उपयोग होने वाले सरल पदार्थों से जल फिल्टर बनाएं। एक प्लास्टिक की बोतल लेकर उसे बीच में से दो बराबर भागों में काटिए। इसके ऊपरी भाग को उल्टा करके कीप के रूप में नीचे के भाग में रखिए। इसमें भीतर कागज के नैपकिन अथवा पतले कपड़े की एक परत बनाइए और इसके ऊपर रुई, रेत तथा फिर बजरी की परतें बिछाइए। अब इस फिल्टर पर गंदला जल उड़ेलिए तथा फिल्टरित जल का प्रेक्षण कीजिए। इन प्रश्नों पर अपने मित्रों तथा अध्यापक के साथ चर्चा कीजिए।
पीने से पहले हमें जल को फिल्टर करने की आवश्यकता क्यों होती है? पृष्ठ 248। अपने घर में उपयोग होने वाला पीने का जल आप कैसे प्राप्त करते हैं? यदि हम प्रदूषित जल पिएं तो क्या होगा? बूझो बहुत परेशान है। वो पहेली से कहता है कि उसने जो जल पिया था वो देखने में स्वच्छ था तथा उसमें कोई गंध भी नहीं थी, परंतु फिर भी वो बीमार हो गया। पहेली स्पष्ट करती है कि देखने में जो जल स्वच्छ प्रतीत होता है उसमें रोगवाहक सूक्ष्म जीव तथा घुले हुए अपद्रव्य हो सकते हैं। अतः पीने से पहले जल को शुद्ध करना आवश्यक है। उदाहरण के लिए हम जल को उबालकर शुद्ध कर सकते हैं। पीने के लिए उपयुक्त जल को Pey Jal कहते हैं। आपने देखा है कि किस प्रकार विभिन्न भौतिक तथा रासायनिक प्रक्रियाओं द्वारा जलाशयों में गिराने से पूर्व वाहित मल उपचार संयंत्रों में जल को शुद्ध किया जाता है। इसी प्रकार नगर निगम अथवा नगर पालिकाएं घरों में आपूर्ति करने से पूर्व जल का उपचार करती हैं। क्या आप जानते हैं, संसार की 25% जनसंख्या को निरापद Pey Jal नहीं मिलता। आइए देखें कि जल को पीने के लिए निरापद कैसे बनाया जा सकता है। आप ये देख ही चुके हैं कि जल को कैसे फिल्टर करते हैं। ये अपद्रव्यों को दूर करने की भौतिक विधि है। आम प्रचलित घरेलू फिल्टर कैंडल फिल्टर होता है। बहुत से घरों में निरापद जल को प्राप्त करने के लिए उबालने की विधि का उपयोग किया जाता है। जल को शुद्ध करने की सामान्य रासायनिक विधि क्लोरीनीकरण है। ये जल में क्लोरीन की गोलियां अथवा विरंजक चूर्ण मिलाकर किया जाता है। हमें सावधान रहना चाहिए। हमें क्लोरीन की गोलियों को निर्दिष्ट मात्रा से अधिक नहीं डालना चाहिए। 18.9 क्या किया जा सकता है? क्रियाकलाप 18.8। पता कीजिए कि आपके क्षेत्र में लोगों का Jal Pradooshan के बारे में जानकारी का स्तर क्या है। पीने के जल के स्रोत तथा वाहित जल मल के व्ययन की विधियों के आंकड़े एकत्र कीजिए। समुदाय में जल द्वारा होने वाले सामान्य रोग कौन से हैं? इसके लिए आप किसी स्थानीय डॉक्टर या स्वास्थ्य कर्मचारी से परामर्श ले सकते हैं।
इस क्षेत्र में कार्यरत सरकारी तथा गैर सरकारी संस्थाएँ कौन-कौन सी हैं? जनता में जागृति उत्पन्न करने के लिए इनके द्वारा क्या उपाय किए गए हैं? औद्योगिक इकाइयों के लिए बनाए गए नियमों को सख्ती से लागू किया जाना चाहिए ताकि प्रदूषित जल को सीधे ही नदियों तथा झीलों में नहीं बहाया जा सके। सभी औद्योगिक क्षेत्रों में जल उपचार संयंत्र स्थापित किए जाने चाहिए। चित्र 18.10। व्यक्तिगत स्तर पर हमें निष्ठापूर्वक जल की बचत करनी चाहिए और उसे बेकार नहीं करना चाहिए। कम उपयोग यानी रिड्यूस, पुनः उपयोग अर्थात रीयूज, पुनः चक्रण यानी रिसाइकल, पुनः प्राप्त करना अर्थात रिकवर और उपयोग न करना यानी रिफ्यूज हमारा मूल मंत्र होना चाहिए। अपनी दिनचर्या पर विचार कीजिए। आप जल की बचत कैसे कर सकते हैं? धुलाई तथा अन्य घरेलू कार्य में उपयोग हो चुके जल के पुनः उपयोग संबंधी नए-नए विचारों के बारे में हम सोच सकते हैं। उदाहरण के लिए सब्जियों को धोने के लिए इस्तेमाल जल का उपयोग पौधों की सिंचाई में किया जा सकता है। प्रदूषण अब कोई दूरस्थ घटना नहीं रह गई है। यह हमारे दैनिक जीवन को प्रभावित कर रहा है। जब तक हम सभी अपने दायित्व की अनुभूति नहीं करते तथा पर्यावरण हितैषी प्रक्रमों का उपयोग आरंभ नहीं करते, हमारी पृथ्वी की उत्तरजीविता संकट में है। पृष्ठ दो सौ उनचास। इस पृष्ठ पर चित्र 18.10 के माध्यम से जल उपचार संयंत्र को दिखाया गया है। क्या आप जानते हैं, जब आप नल को खुला छोड़कर अपने दांतों में ब्रश करते हैं तो कई लीटर जल व्यर्थ हो जाता है। जिस नल से प्रति सेकंड एक बूंद जल टपकता है, उस नल से एक वर्ष में कई हजार लीटर जल नष्ट हो जाता है। इसके बारे में सोचिए। पृष्ठ 250। प्रमुख शब्द Vaayu Pradushan, Rasayanik Sandooshan, Vishwa Ooshnan, Paudha-Ghar Prabhav, Pradushak, Pey Jal, Jal Pradooshan. आपने क्या सीखा? Vaayu Pradushan अपद्रव्यों द्वारा वायु का ऐसा संदूषण है जिसका हानिकर प्रभाव सजीव एवं निर्जीव दोनों पर हो सकता है।
Pradushak वे पदार्थ हैं जो Vaayu Tatha Jal को संदूषित करते हैं। Carbon monoxide, nitrogen oxide, carbon dioxide, methane तथा सल्फर डाइऑक्साइड वायु के प्रमुख Pradushak हैं। CO2 जैसी पौधाघर गैसों के बढ़ते स्तर से Vishwa Ooshnan हो रहा है। Jal Pradooshan जीवन के लिए हानिकारक पदार्थों द्वारा जल का संदूषण है। वाहित मल, कृषि रसायन तथा औद्योगिक अपशिष्ट कुछ प्रमुख जल संदूषक हैं। स्वच्छ तथा पीने योग्य जल को Pey Jal कहते हैं। जल एक अनमोल प्राकृतिक संसाधन है। हमें इसके संरक्षण के उपाय सीखने चाहिए। अभ्यास एक, किन विभिन्न विधियों द्वारा जल का संदूषण होता है? दो, व्यक्तिगत स्तर पर आप Vaayu Pradushan को कम करने में कैसे सहायता कर सकते हैं? तीन, स्वच्छ पारदर्शी जल सदैव पीने योग्य होता है, टिप्पणी कीजिए। चार, आप अपने शहर की नगरपालिका के सदस्य हैं, ऐसे उपायों की सूची बनाइए जिनसे नगर के सभी निवासियों को स्वच्छ जल की आपूर्ति सुनिश्चित हो सके। पांच, शुद्ध वायु तथा प्रदूषित वायु में अंतर स्पष्ट कीजिए। छह, उन अवस्थाओं की व्याख्या कीजिए जिनसे अम्ल वर्षा होती है। अम्ल वर्षा हमें कैसे प्रभावित करती है? सात, इनमें से कौन सी पौधा घर Gas नहीं है? क, कार्बन डाइऑक्साइड, ख, सल्फर डाइऑक्साइड, ग, मीथेन, घ, नाइट्रोजन। आठ, Paudha-Ghar Prabhav का अपने शब्दों में वर्णन कीजिए। नौ, आपके द्वारा कक्षा में Vishwa Ooshnan के बारे में दिया जाने वाला संक्षिप्त भाषण लिखिए। दस, ताजमहल की सुंदरता पर संकट का वर्णन कीजिए। ग्यारह, जल में पोषकों के स्तर में वृद्धि किस प्रकार जल जीवों की उत्तरजीविता को प्रभावित करती है। विस्तारित अधिगम, क्रियाकलाप एवं परियोजनाएं। एक, कुछ शहरों में वाहनों के लिए प्रदूषण जांच कराना अनिवार्य हो गया है। प्रदूषण जांच के प्रक्रम को सीखने के लिए किसी पेट्रोल पंप पर जाइए।
इनके बारे में आपकी जानकारी को क्रमबद्ध रूप से लिखिए। प्रति माह प्रदूषण जांच किए गए वाहनों की औसत संख्या, प्रत्येक वाहन की जांच में लगा समय, जांच किए गए Pradushak, जांच का प्रक्रम, विभिन्न गैसों के उत्सर्जन का स्वीकृत स्तर। यदि उत्सर्जित गैसें स्वीकृत सीमा से अधिक हैं तो किए जाने वाले उपाय। कितने समय के पश्चात प्रदूषण जांच की आवश्यकता होती है? दो, आपके विद्यालय ने पर्यावरण संबंधी जिन विभिन्न क्रियाकलापों को संपन्न करने का दायित्व लिया है, उनका सर्वेक्षण कीजिए। कक्षा को स्वयं दो समूहों में बांटा जा सकता है तथा प्रत्येक समूह विभिन्न विषय का सर्वेक्षण कर सकता है। उदाहरण के लिए एक समूह ये देख सकता है कि विद्यालय में कोई पर्यावरण क्लब है अथवा नहीं, इसके क्या उद्देश्य हैं, इसके पूरे वर्ष की घटनाओं का क्रम क्या है, आप इसके सदस्य कैसे बन सकते हैं। यदि आपके विद्यालय में ऐसा कोई क्लब नहीं है तो अपने कुछ मित्रों के साथ आप ऐसा ही एक क्लब आरंभ कर सकते हैं। तीन, अपने शिक्षक की सहायता से अपने शहर के आसपास अथवा किसी नदी का शैक्षिक भ्रमण आयोजित कीजिए। भ्रमण के उपरांत इन प्रेक्षणों पर ध्यान केंद्रित कीजिए। नदी का इतिहास, सांस्कृतिक परंपराएं। पृष्ठ दो सौ बावन। शहर की जल की आवश्यकताओं की पूर्ति में नदी की भूमिका, प्रदूषण की चिंता, प्रदूषण के स्रोत, नदी के तट के निकट और तट से दूर रहने वाले निवासियों पर प्रदूषण का प्रभाव। चार, अपने शिक्षक तथा इंटरनेट यदि संभव हो की सहायता से ये पता लगाइए कि Vishwa Ooshnan के नियंत्रण के लिए क्या कोई अंतर्राष्ट्रीय संधि हुई है, इन संधियों में किन गैसों को सम्मिलित किया गया है। इसी के साथ 18 अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय 18 यहां समाप्त हुआ। वाचक बाबला कोछड़।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग कुसुम लता, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.